दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूँ Devesh. दोस्तों जिस दिन का हम सभी को बेसब्री से इंतजार था वही आ गया है। आज जो है अमेरिका में मिड टर्म की वोटिंग हो रही है और इसी बीच ट्रंप साहब का कहना है कि अगले सप्ताह वो एक बहुत बड़ा ऐलान करने जा रहे हैं, जिससे उनके जो फॉलोअर्स हैं, समर्थक हैं, उनमें खुशी की लहर दौड़ जाएगी। ट्रंप साहब तो ये ऐलान अगले सप्ताह करेंगे भाई साहब, लेकिन ट्रंप से जुड़े हुए जो स्टॉक्स हैं वो तो भाई साहब रॉकेट पहले से बन गए हैं। उदाहरण के रूप में उनका जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है ट्रुथ, आज से दो साल पहले जब ट्रंप साहब चुनाव हारे तो ट्विटर ने ट्रंप साहब को बाहर निकाल दिया था। तब ट्रंप साहब ने ट्रुथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की आधारशिला रखी और अब देखिए जिस कंपनी ने ट्रुथ को बनाया है उसके शेयर्स में भाई साहब 10 से 20 परसेंट तक का उछाल आ गया है। लेकिन दोस्तों ये जो घटनाक्रम है उससे हमें क्या हमें क्या लाभ मिलेगा, मुद्दे की बात है यह। तो दोस्तों जबकि अमेरिका में वोटिंग चल रही है, लेकिन साथ में कच्चा तेल भी कमजोर हुआ है। विशेषज्ञों का कहना यह है कि कच्चे तेल में कमजोरी इसलिए आई है क्योंकि चीन को जो है पता ही नहीं है कि कोरोना वायरस का क्या करना है, इस कारण से ये कमजोरी है। लेकिन दोस्तों हमारा मत थोड़ा सा भिन्न है। कच्चे तेल में जो वास्तव में कमजोरी आ रही है उसकी लिंकेज है ट्रंप साहब से, क्योंकि आपको शायद याद होगा ट्रंप साहब को जाना जाता है एनर्जी प्रोडक्शन के लिए। ट्रंप शासनकाल में जब हम अमेरिका में थे तो भाई साहब दो डॉलर में एक गैलन आता था, वही एक गैलन अब आ रहा है तीन से चार डॉलर में। भयंकर महंगाई चल रही है अमेरिका में। यदि अमेरिका कच्चे तेल का प्रोडक्शन करेगा, इस बात की संभावना मार्केट को दिखाई देगी, तो स्वाभाविक है कच्चा तेल पहले से ही कमजोर हो जाएगा और वही देखने मिल रहा है कच्चे तेल के दामों में। साथ में दोस्तों भारतीय फार्मा सेक्टर के लिए ट्रंप साहब का जीतना एक बहुत अच्छी खुशखबरी है। शायद आपको जानकारी हो, जैसे ही बाइडेन साहब आए तो उन्होंने फरमान जारी कर दिया कि भाई साहब जो दवाएं हैं उनकी कीमतें हम तय करेंगे व्हाइट हाउस में बैठकर। भाई साहब ये बात बिल्कुल फैक्ट है कि जब से बाइडेन साहब व्हाइट हाउस में बैठे हैं तभी से भारतीय फार्मा इंडस्ट्री के बुरे दिन चल रहे हैं। साथ में दोस्तों ये जो प्राइस कैप का झंझट चल रहा है उससे भी हमें निजात मिल सकती है, क्योंकि चुनाव में हारने के बाद बाइडेन के हौसले पस्त हो जाएंगे और हो सकता है ये प्राइस कैप ना आए। अगर भाई साहब आ भी गई तो रूस से आने वाला जो कच्चा तेल है उसको भले ही बड़ी बड़ी इंश्योरेंस कंपनियां इंश्योरेंस ना मुहैया करवाएं, लेकिन छोटी कंपनियां तो मुहैया करवाएंगी। कुल मिला के हम अपना जुगाड़ तो निकाल लेंगे। मुद्दे की बात यह है कि ट्रंप साहब के आने से ये जो उथल पुथल मची हुई है दुनिया में वो कम होगी, और यदि होगी भी तो वो हमारे भारत के फेवर में होगी। इतिहास गवाह है ट्रंप साहब के पिछले कार्यकाल में भारत के लिए बहुत लाभकारी घटनाक्रम हुआ है। ट्रंप ताऊ के आने से भले ही कुछ हो ना हो, यदि हमारे पेट्रोल डीजल के दाम कम करने में मदद मिलती है तो भैया उससे अच्छा और क्या होगा। लेकिन दोस्तों मार्केट में जो लगातार उथल पुथल चल रही है, इस दौरान शांति से बैठने और पावर ऑफ कंपाउंडिंग का लाभ उठाने में मदद करती है आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजीज।
दोस्तों ध्यान दीजिए, एक जनवरी से हमें आत्मनिर्भर कोर्सेज की फीस डबल करनी पड़ रही है, इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस कोर्स। धन्यवाद, जय श्री राम।